आईए दोस्तों मैं बलन महता आज आपको अपने एक ऐसे योग से मिलाता हूँ जो जिसने भेड़ पालन को अपना रोजगार के रूप में अपनाया हुआ है और रोजगार के लिए पलायन करने के बजाए उसने भेड़ पालन को अपने रोजगार के रूप में उसको अपन आये मैं पूचता हुआ है आइए मैं पूच्ता हुँ छिस् fantasy है जो करते हो नमस्कार आए यह बेड़ घुम हो बजु experts पर कंदधर humber तो यह व्योजारी होए यह जी हमने सोता यार अब नागरि सागरी कुस मिलनी रहे है झाल सब्सक्राइब जाते हैं जी और चौमाश के दिनों में आप तब कहां ले जाते हैं भगरे को अब ज़रा अब आगे गर्मी अच्छा अब जाते रहेंगे ठंडे अफ्टे नामी गल पिर जाते हैं घदर साइं अच्छ था ओवाब दे जोहहर न गैया तो फिर जाएंगे हम मत तुछ ली में जाएंगी जी मतों टोपि दुम और तक जाते हैं Jugasi न तुछ दुम के न गट तो आते हमum यहां घुजचर यहां बे फिर बॉल यह बुढमा कि पोद्या बेटादा में ने होते हैं reduce मैं यहां आये हो गए मेरे पुनिया तो आप दाने की भूजं पांड की प्योष्ता यहज़ा करते हो कैसे खाना खाते हो कैसे क्या होता इस बता हो तो ज्चार इस तरह से तरह तरह की शीटा बजाने के साथ इन भेर बगरे के साथ यह ही अपना जीवन गुजारते हैं और इन भेर बगरे के शाथ अपना भी खुद जानर की तरह से लगना पड़ता है तभी इस रोजगार में बरगत होती है इस तरह से बताते हैं यह जो बेड़ बकरियां का पुशुपालन का कारे आज बिरोजगारी के कारण पलाइन कर गे उन लव योगों के लिए एक रोजगार का एक अच्छ शाधन हो सकता है जो इस काम को करना चाहें तो इसमें मेहनत जरूर है लेकिन जो आदमी मेहनत कर सकता है तो उसके बाद उसमें थुआ आदमी का जो है रोज मरा के खानी पीने का जो रोजगार नहीं है तो कम से कम इस रोजगार को अपना कर आदमी अपना भरन पोशन और बच्चों को पाल सकता है हमारे पहाडों में इस तरह का रोजगार पहले इस से पूर्भू भी कई हमारे पित्रों ने किया ये काम और उन्होंने पशोपालन को अपनाए हुए रखे क्योंकि रोजगार के लिए बहले लोग बहुत कम पलाइन करते थे और उनको पता ने था कि सहरों में कि आवहावा पसंद ना होने के कारण वहाँ के धूल मिट्टी वहाँ के गर्मी और परदुशित आवहावा में जाने के बजाए लोगों ने अपने ही शेत्रों में इस तरह के के रोजगार को अपनाया और भेड़ पालन बकरी पालन और पशोपालन के शांसाथ लोगों ने अपने इस खूसरत सुंदर वादियों में जहां ये तरह तरह की जड़ी बूटियां और बनस्पती जगत जहां भरपूर प्रचुर मारता में मिलता है लोगों ने इस तरह के रोजगार को अपनाये हुए था और ये वही लखे हैं जिन में अभी भोजन ले जाने की बात कर रहे थे ये बकरीयां हैं जिन में 15-15-20 किलो के आनाज को ये लोग ले जाते थे और इस तरशे बुग्यालों में यह जो है इन बकरियों के साथ अपना जियो नयापन के साथ अपना एक रोजगार के रूप में इस खुबसुरत गवाधया में जहां साफसोत्रा वाताबरन और सुध अभुहावा इस तरशSी लोग अपना रोजगार में लगे हैं बहुत सुन्दर लगता है आनंड में जरूर लगता है लेकिन उसके सांसांत उतनी मिहनत भी करने पड़ती है ऐसा नहीं है कि लोग इस कारे को न करें क्योंकि आजकल के इस दौरती भागती दुनिया में जहां रोजगार की कैमिया हो तो इस तरह से इस काम को अपने आ जा सकता है और ये जो खुबसुरत लखे हैं ये अभी मैं आपको ये दिखा रहा हूँ ये लखे होते ही नहीं है ये लोग अपना भोजन पाने को ले जाते हैं और ये एक रोजगार का अच्छा साधन हो सकता है उन नव योगों के लिए जो रोजगार के लिए पलाइन करते हैं इस तरह से इस योग दोरा कुछ शेयर करी हुई बाते में आप लोगों को तक पहुंचा रहा हूँ अगर वीडियो अच्छे लगी तो रिप्या लाइक कमेंट और शेयर जोड़ करिएगा और मेरी वीडियो को देखते रहेगा धन्यवाद